Hello Friends, LGR Study ITI के YouTube चैनल में आप सभी का स्वागत हैं Friends, जैसा कि आप सभी जान रहे हैं कि महरातन कलास में मेरे द्वारा आप लोग को सभी सब्जेक्ट के most important question का कोई revision करवाया जा रहा है आपको बता दे कि आज हम लोग ITI महरातन कलास का part थे देखने वाले हैं चले शुरू करते हैं आपको बता दे कि आज के session में हम KJX के most important question को देखने वाले हैं तो अगर आप लोग भी कुछ revision करना चाहते हैं most important question का revision करना चाहते हैं तो ध्यान से समझने की जो एकोसिस कीजेगा पिछले session में हम लोग KJX का 60 question तक complete कर चुके हैं तो आज हम लोग 60 number question से आगे बढ़ेंगे यहाँ पर आज का जो 60 number महत्पूर्ण question है पूछा जरकी कार्य का मात्रक हैं तो यहाँ पर आपका B option सही होगा जूल जो है वो क्या होता है कार्य का मात्रक होता है चलिए next देखेंगे यहाँ पर आपके 62 number महत्पूर्ण question पूछा जरकी परकास वर्स की काई है परकास वर्स जो है वो किसकी unit है किसकी एकाई है तो बासट का जो यहाँ पर आपका C option है सही होगा जो कि दूरी की परकास वर्स किसकी एकाई है मतलब किसका मात्रक है तो दूरी यहाँ पर आपका बिल्कुल जो है सही आंसर होगा चलिए next देखेंगे यहाँ पर आपके 63 number महत्पूर्ण question पूछा जरा है कि पारसेक एकाई है पारसेक जो है वो किसका एकाई है तो 63 का यहाँ पर जो आपका सही आंसर होगा वो D होगा यहाँ रखेंगे दूरी की आपको बता दे कि ITI परवेश परिक्षा में physics और chemistry से ही question पूछा जाता है biology से question नहीं पूछा जाता है आपको बता दे कि बहुत सारे YouTube channel के द्वारा जो है biology का भी question ITI वाले छत्रों के लिए जो है करवाया जा रहा है तो आप लोग ऐसे अंद्र विश्वास में ना परे आपका syllabus जो कहता है उसके अनुसार है आप लोग तयारी करें तो आप लोग कहीं भी ITI के लिए अगर biology का वीडियो अपलोड किया जा रहा है तो उसको ना देखे क्योंकि ITI में biology से question नहीं पूछा जाता ये आप लोग जो है निश्चिंत रहिए physics और chemistry से question यहाँ पर आपको पूछा जाएगा और मैं physics और chemistry का पूरा जो है complete तयारी आप लोग को खरवाऊंगा चलिए तो आप लोग समझगे कि biology का आपको जो भी वीडियो मिले ITI के लिए उसको नहीं देखना है यहाँ पर देखेंगे हम आपके 63 नंबर question को पार सेक इकाई है तो 63 का हम आपको बताया कि DNA की दूरी जो है पार सेक जो है दूरी की ही इकाई होती है यह खगोली दूरी मापने के में जो है काम में लाया जाता है चलिए देखेंगे यहाँ पर आपके 64 नंबर मात पूर्ण question निम्नलिकित में समय कौन सा का मातरक नहीं मतलब आपको simply बताना है कि समय का मातरक निम्नलिकित में से कौन नहीं है समय का मातरक कौन नहीं है तो 64 का यहाँ पर आपका सही आंसर होगा ए होगा परकास वर्स लग रहा है कि यह समय का मातरक है लेकिन यह समय का मातरक नहीं है याद रखिएगा यह दूरी का मातरक है परकास वर्स किसका मातरक है दूरी का परकास वर्स में होता क्या है कि परकास एक वर्स में जितनी दूरी तै करती है उस दूरी को एक परकास वर्स बोला जाता है एक सकेंड में परकास जितनी भी दूरी तै करती है जितना डिस्टेंस तै करती है उस दूरी को परकास वर्स कहा जाता है ठीक है एक सकेंड में परका पूछार की दाव का मात्रक है तो 65 का यहाँ पर आपका आंसर होगा दाव का मात्रक क्या होता है तो 66 का जो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा वो B होगा that means याद रखेंगे Candela यहाँ पर आपका बिल्कुल जो है सही जो है आंसर होगा Next देखेंगे यहाँ पर आपके 64 के यहाँ पर जो है सरसथ नूमर मातपूर्ण कोईचन है मातरकों की अंतराष्टिये पदती कब लागू की गई आपको पता होगा कि मातरक का जो अलग अलग पदती है जैसे आपका FPS पदती है, CGS पदती है, MKS पदती है यह सारा का सारा पदती पहले पर चले था लेकिन अंतराष्टिये पदती, that means ऐसा पदती जो है, वो कब लागू किया गया तो सरसथ का यहाँ पर आपका सही आंसर होगा, वो आपका B होगा, that means यहाँ रखेंगे 1971 इस B यहाँ पर आपका बिल्कुल जो है, सही आंसर होगा नेक्स्ट देखेंगे यहाँ पर आपके 68 नंबर मात पूर्ण कोश्चन, खाद दोड़जा को हम किस एकाई में माप सकते हैं पोँछा हुआ क्योंकि जीस टैप का क्योंचन हमने सेलेक्ट किया है वो जनरली आपके एकजाम में देखने को मिलता है और यह क्योश्चन डारेक्ट आपके एकजाम में पोछा हुआ कोश्चन है अरसर नंबर तो यहाँ पर आपका जो 63 का सही आंसर होगा वो B होगा, that means C रिखेंगे कैलोरी ठीक है, कैलोरी यहाँ पर आपका बिल्कुल जो है सही आंसर होगा, चले देखते हैं यहाँ पर आपके 69 नंबर कुश्चन पूछा जरे कि विद्यूत मात्रा की इकाई क्या है तो 69 का जो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा, वो C होगा that means C रिखेंगे MPR आप सभी को पता होने जी, विद्यूत मात्रा की जो इकाई है that means unit है, वो क्या होता है MPR होता है चले देखेंगे यहाँ पर आपके 70 नंबर महात्पूर्ण कुश्चन पूछा है कि SI परज़ती में लेंस की सकती की इकाई क्या है लेंस के सकती का इकाई क्या है, पावर का जो लेंस का जो पावर होता उसका SI मात्रक आपको बताना है तो 70 का यहाँ पर आपका C option सही होगा, डायोप्टर यहाँ पर आप याद रखने की फोसिस करेंगे और लेंस का सकती निकालने का फर्मूला क्या होता है तो याद रखेंगे P बराबर 1 by F और यह P क्या है पावर है किसका, लेंस का पावर यानिक पावर सकती निकालने क्या है और अब क्या है, फोकस दूरी है चलिए, इस फर्मूला से आप लेंस का सकते भी क्या कर सकते हैं निकाल सकते हैं नेक्स्ट देखेंगे यहाँ पर आपके आपके 71 नमबर मात पॉर्ण कॉश्चन पूछा जारा कि MPR क्या मापने की काई है MPR जो है क्या मापने की काई है तो 71 का यहाँ पर आपका A option जो है सही होगा याद रखेंगे current मापने की काई हैं क्या मापने की काई हैं चल यागे भरेंगे देखेंगे यहाँ पर आपके बहतर नमबर question निमने लिखित में से कौन वेक्टर मात्रा हैं कौन सा मात्रा वेक्टर मात्रा मतले वेक्टर क्वांटिटी निम्ली खितमे से कौन सी हैं तो बहतर का जो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा वो C होगा डैट मीं से आज रखेंगे बल यहाँ पर आपका बिल्कुल जो है सही आंसर होगा अगर ITR परवेश परिच्छा के बेहतर तैयारी के लिए अभी तक आप हमारे मोबाइल एप को डाउनलोड नहीं किये हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रेप्शन बॉक्स में आप लोगको मोबाइल एप का जो है लिंक मिल जाएगा वहाँ से जरूर आप लोग जो लोग डाउनलोड नहीं किये हैं मोबाईल एप तो डाउनलोड कर लिजएगा क्योंकि वहाँ पर आपको सभी subject के most important question का वहाँ पर आपको PDF मिलेगा study material और वहाँ पर आपको 10 practice set मिलेगा 10 साल के previous year का question भी आपको मिलेगा answer के साथ तो जो लोग डाउनलोड नहीं किये हैं इस वीडियो के description box में आपको दो mobile app का लिंक मिलेगा दोनों का दोनों जो है ITI परवेस परिच्छा के लिए काफी महातपूर्ण है जो लोग डाउनलोड नहीं किये बस 3-4 MB का app है तो जएदा आपका space भी नहीं लेगा जो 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 जाएगा चले देखेंगे यहाँ पर आपके 74 नमबर महातपूर्ण question पूछा जरा की आदिस रासी है आदिस रासी निमनले लिखित में से कौन सी है तो चोटर का यहाँ पर आपका B option जो है सही होगा जो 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 है वो क्या है आदिस रासी नहीं है चलिए आगे बढ़ जाएंगे और देखेंगे यहाँ पर आपके 75 नंबर महात्पूर्ण कोईशन पूछाज़रे कि निमने लिखित में से कौन सी एक सदिस रासी है सदिस रासी के बारे में बताना है सदिस कहते हैं सदिस चलिए यहाँ पर देखेंगे आप लोग 76 नंबर महात्पूर्ण कोईशन के द्वारा पूछा जारा है कि पदार्थ के संबेग और वेग के अनुपात से कौन सी बहुत रासी प्राप्त की जाती है तो वेग और संबेग कि अनुपात से आपको पता होना चाहिए कि द्रभ्यमान प्राप्त होता है यानि कि वेग और संबेग के अनुपात को क्या बोलते हैं द्रभ्यमान बोलते हैं द्रभ्यमान प्राप्त कर सकते हैं चलिए देखेंगे यहाँ पर आपके 78 नमबर मातपूर्ण कोईश्चन गुरुत्वा कर्शन के सार्व भौमिक नियम का प्रतिपादन किस ने किया मातपूर्ण कोईश्चन है तो 78 का यहाँ पर आपका जो B आप्शन है बिल्कुली शोगा है जिसमें कि न्यूटन ने गुरुत्वा कर्शन के सार्व भौमिक नियम का प्रतिपादन किया था यह आप याद रखने की कोशिश करेंगे न्यूटन को आप लोग तो सोच समझ करके भी नहीं भूर जकते हैं जिन्होंने गती का तीन नियम जो है दिया था नेक्स्ट देखेंगे यहाँ पर आप लोगों के प्रतियास्ट यानि की भिशको सिटी को हम लोग बोलते हैं प्रतियास्ता तो सबसे अधिक जो भिशकस जिसको आप बोल सकते हैं इंगलिस के अंदर ठीक है कौन सा है तो 81 का यहाँ पर आपका D option स्टील यहाँ पर आपका बिल्कुल जो है सही आंसर होगा चलिए नेक्स्ट देखेंगे यहाँ पर आपके 82 नमबर मायत पूर्ण कोश्चन देखिए वह कौन सा बल है जिसके कारण पिंड धर्ती के केंदर की और खिचा चला जाता है और यह भी कुश्चन जो है पूछा हुआ कुश्चन है तो उस तरह से आप लोग याद रखनी का कोशिस किजेगा कि वह कौन सा बल है जिसके कारण पिंड जो है धर्ती के केंदर की और खिचा चला जाता है तो बिरासी का यहाँ पर आपका C option सही होगा गुरुत्वा करशन बलके कारण कोई भी बस तू धर्ती के केंदर की तरफ खिचा चला जाता है 83 नमबर कुश्चन है कि पिर्थवी के गुरुत्वा करशन का कितना भाग चंद्रमा के गुरुत्वा करशन के सबसे नजदिक है तो 83 का यहाँ पर आपका C option सही होगा जिसकेंगे एक बट्टा च्छो बाग जो है सबसे नजदिक है चली आगे बरेंगे देखेंगे यहाँ पर आपके 84 नमबर महात पूर्ण कोश्चन 84 का यहाँ पर आपका C option जो है यहाँ पर आपका बिल्कुल जो है सही आंसर हो जाएगा नेक्स देखेंगे आपके 85 नमबर महात पूर्ण कोश्चन हम यहाँ पर ज़्यदा discussion नहीं कर रहे हैं क्योंकि आपको बता देखेंगे हम physics हो chemistry हो, gk हो आपका मैत हो, सभी subject का chapter wise हम पढ़ाई करवा चुके हैं तो अगर आप लोग सभी subject का chapter wise पढ़ाई करना चाहते हैं chapter wise त्यारी करना चाहते हैं, ITI के बहतर त्यारी के लिए तो इस channel के पले list में जाईए आपको सभी subject का chapter wise का पले list हैं मिल जाएगा, वहां से आप लोग बहतर से बहतर त्यारी कर सकते हैं 85 number question है, 85 number question के द्वारा पूछा जारा की सयानता की इकाई हैं सयानता की इकाई क्या होती हैं, तो 85 का यहां पर आपका सही जो है, आंसर होगा वो A होगा यहां पर आपका बिल्कुल जो है, सही आंसर होगा, चलिए देखते हैं आगे 86 number question 86 number question के द्वारा पूछा जारा की दूद से क्रीम निकालने में कौन सा बल लगता हैं तो 86 का यहां पर आपका C option जो है, सही होगा, आप केंद्रिय बल लगता है दूद से क्रीम को, निकालने के लिए दूद से क्रीम निकालने वाले जो मसीन हैं, वो आप केंद्रिय बल के कारण ही क्रीम को अलग कर पाती हैं चलिए देखेंगे यहां पर आपके 87 नंबर question, चाभी भरी घरी में कौन सी उर्जा होती हैं, पहले घरी आया करते थी, जिसमें चाभी देना परता था time to time, तो जिस घरी में चाभी भरनी परते थी, उसमें कौन सा उर्जा होती थी, ठीक है तो यहां जो है, 87 का जो आपका सही आंसर होगा, वो A होगा, that means याद रखेंगे, इस्तितीज उर्जा, कौन सा उर्जा, इस्तितीज उर्जा यहां पर आपका बिल्कुल जो है, सही आंसर होगा चलिए, नेक्स देखेंगे यहां पर हम लोग, 88 नमबर महात्पोर्ण कुश्चन, 88 नमबर कुश्चन के दौरा पूछा जरह है कि, सूर्ज की उर्जा उत्पन होती है, सूर्ज की उर्जा जो है, किसके दौरा उत्पन होती है तो 88 का D-Option जो है, आपका सही आंसर हो जाएगा, नावकिये सनलयन के कारण सूर्ज में इतना अपार मात्रा में उर्जा है, आपको पता भी होना चाहिए, कि दौनिया का सबसे बरा जो उर्जा का सूर्ज है, वो क्या है, सूर्ज है, और उसमें नावकिये सनलयन के कारण जो है, उर्जा होती है, 89 नमर कोश्चन है कि बायू मंडल में बादलों के तैरने का कारण है, आप सभी देखते हैं कि बायू मंडल में बादल तैर रही है, लेकिन वो गिरती नहीं है, तो तैर रही है, तैरने का क्या कारण है, तो 89 का B, यानि कि घनत्यों के कारण, किसके पर क्या और परिवर्तित रहेगा वस्तु की मात्रा अगर बदल दिया जाए तो क्या और परिवर्तित रहेगा मतलिब क्या नहीं बदलेगा तो 90 का यहाँ पर आपका B option है बिलकुल जो है सही होगा याद रखेंगे मात्रा बदलने से घनत तो पे कोई भी परभाब नहीं है अगर आईटिया पर इस परिच्छा के बहतर तैयारी के अभी तक आप हमारे मुबाइल एप को डाउलोड नहीं किये हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोग को मुबाइल एप का लिंक मिल जाएगा तो वहां से मुबाइल एप आप लोग जरू जो है डाउलोड कर लेजिएगा चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में तो तक अपना ख्याल रखिए और एलजियार स्टेडी आईटियर देखते रहें